अकाउंटिंग नो प्रॉब्लम मैं आपका स्वागत है मैं हूं आर्टी टेली प्राइम के इस वीडियो में आप जानेंगे राउंडिंग मेथट क्या है और ये कितने प्रकार की होती है राउंड ओफ इन टेक्स लेजर क्या है, राउंड ओफ इन इन वोईस क्या है, और साथ ही जानेंगे इनका उप्यो कैसे करते हैं इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको पर्चेस पर मिलने वाले और सेल्स पर दिये जाने वाले डिसकाउंट के बारे में बताया था और आज की इस वीडियो में हम आपको राउंड ओफ के बारे में बताने जा रहे हैं इसे समझने के लिए हम आपको एक उधारण दे रहे हैं माल लीजिए हमने एक पैन 13 रुपए में बेचा, जिसके उपर 18 प्रतिशत से GST चार्ज किया तो हमारा Sells Invoice इस तरह बनेगा ये देखिए बिल अमाउंट 15 रुपए 34 पैसे आ रहा है अब सवाल ये है कि क्या कस्टमर हमें 34 पैसे देगा, नहीं देगा क्योंकि हमारे आद दिन प्रतिदिन पैसों का चलन समाप्थोता जा रहा है इसलिए हमें बिल को कुछ इस तरह से बनाना होगा कि बिल में पैसे आए ही नहीं पैसों को हटाने या रुपए में बदलने के इसी तरीके को राउंड आफ करना कहते हैं किसी भी बिल को राउंड आफ करने की तीन मैथद्स होती हैं डाउनवर्ड राउंडिंग, नॉर्मल राउंडिंग और अपवर्ड राउंडिंग आए इने हम एक एक करके समझ लेते हैं पहली मैथड है डाउनवर्ड राउंडिंग जैसा कि नाम से ही स्पष्ठ है हमारा बिल 15 रुपए 34 पैसे का हो या 15 रुपए 90 पैसे का हम इसे नीचे की और राउंड आफ करेंगे यानि दोनों ही स्थिती में हम बिल 15 रुपए का ही बनाएंगे दूसरी मेथड को समझने के पहले हम आपको तीसरी मेथड समझा देते हैं जैसा कि इसके नाम अपवर्ड राउंडिंग से ही इसपश्ट होता है कि बिल 15 रुपए 34 पैसे का हो या 15 रुपए 90 पैसे का हो इसे हम उपर की और राउंड आफ करेंगे यानि दोनों ही स्थितियों में हम बिल 16 रुपए का बनाएंगे आई अब बात करते हैं दूसरी मेथड की वो है नॉर्मल राउंडिंग प्राय व्यापान में इसी का उप्योग किया जाता है इसमें यदि बिल का अमाउंट 15 रुपए 50 पैसे से कम है तो इसे नीचे की और राउंड आफ करते हैं यानि हम कस्टमर को 15 रुपए का बिल बना कर देंगे और यदि बिल का अमाउंट 15 रुपए 50 पैसे या उससे अधिक है तो हम कस्टमर को 16 रुपए का बिल देंगे सरल शब्दों में यदि बिल की राशी में 50 पैसे से कम हैं तो उसे शुन्य करेंगे और यदि 50 पैसे या उससे अधिक हैं तो उसे पूरे एक रुपए में बदल देंगे और इस तरह हम decimal की value हटा देंगे round off करने की तीन प्रोसेस हैं round off in tax ledger, round off in invoice और round off in voucher class हम इस वीडियो में आपको पहली दो प्रोसेस बता रहे हैं और तीसरी प्रोसेस round off in voucher class के बारे में आगे की वीडियो में बताएंगे तो चलिए बात करते हैं round off in tax ledger के बारे में हम जो भी items पेशते हैं यदि उनका भाव रुपेयों में ही होता है उनके भाव में पैसे जुड़े हुए नहीं होते हैं जैसे 50 रुपे 25 पैसे या 125 रुपे 75 पैसे की बज़ाए यदि आइटम का भाव सीधे सीधे 50 रुपे या 125 रुपे हो तो हम अपने tax के ledgers पर round off set कर सकते हैं आगे बढ़ने से पहले आपको बता दें कि अभी तक हम happy traders में वर्ष 2021-2022 में काम कर रहे थे और अब 2022-2023 में काम करने जा रहे हैं तो उसके लिए पहले हमें gateway of tally पर रहते हुए alter और F2 प्रेस करके current period चेंज करना होगा अब आगे बढ़ते हैं और tax के ledgers पर round off set करना एक उधारण से समझ लेते हैं हम 1 मई 2022 को दीपक traders को 14,999 रुपए में एक printer बेच रहे हैं जैसा कि आप यहां देख सकते हैं आइटम का भाव रुपियों में है यानि इसमें पैसे जुड़े हुए नहीं हैं अब यहां पर देखिए CGST का amount 1349 रुपए 91 पैसे और SGST का amount भी 1349 रुपए 91 पैसे आ रहा है और बिल का कुल amount है 17,698 रुपए 82 पैसे अब यहां पर ध्यान दीजिए कि आइटम के भाव में तो पैसे नहीं थे पर tax में पैसे जुड़कर आ रहे हैं तो ऐसी स्थिती में हम tax ledger पर round off set कर सकते हैं और पैसों को हटा सकते हैं उसके लिए हमें GST के सभी ledgers को alter करना होगा पहले हम CGST के ledger को alter कर लेते हैं यहां हम enterprise करते हुए rounding method पर आ गए हैं यह देखें list of rounding methods में वो तीरों नाम आ रहे हैं जिनके बारे में हमने आपको समझाया था और जैसा कि हमने बताया था प्रायर इसमें से normal rounding का उप्योग किया जाता है तो हम उस पर जाकर enterprise कर रहे हैं ऐसा करते ही एक नया option rounding limit आ रहा है यहां पर हमें वो amount type करना है जिसमें हम पैसों को कम करके या बढ़ा करके रुपेयों में round off करना चाहते हैं यहां पर हम एक type कर रहे हैं क्योंकि decimal की value को या तो हम हटा देना चाहते हैं या फिर उसे पूरे एक रुपे में बदल देना चाहते हैं हम किसी अन्य डिजिट जैसे दो या पांच की जग़ एक इसलिए type कर रहे हैं क्योंकि इससे बिल के total amount पर भी ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा अब हम इसे save कर लेंगे इसी तरह हम SJST और IGST के लेजर्स भी ओल्टर कर लेंगे चलिए अब वापस दीपक ट्रेडर्स का sales voucher बना लेते हैं यह देखे पहले हमने tax की जो calculation देखी थी उसमें पैसे भी आ रहे थे जबकि अब यहाँ पर केवल 1350 रुपए ही आ रहे हैं आईए अब इसका tax analysis देख लेते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अभी भी CGST और SGST दोनों 1349 रुपए 91 पैसे आ रहे हैं जबकि voucher में दोनों ही 1350 रुपए हैं इसका मतलब है tally ने सिर्फ invoice के tax leisure को round off किया है अब जैसे ही हम इस voucher को save कर रहे हैं हमारे सामने warning की एक pop-up window आ रही है जिसका अर्थ है कि हमने जो tax rate set किया है tax amount उससे match नहीं हो रहा है हम इस warning को अंदेखा करके इस voucher को enterprise करते हुए accept कर लेते हैं अब हम GSTR 1 पर चलते हैं पहले period change कर लेंगे अब यह देखे हमने जो entry की थी वो B2B में दिखाई नहीं पड़ रही है इसके लिए हमें uncertain transaction पर जाना होगा यहां से mismatch due to tax amount पर जाएंगे अब हम इस entry पर जाएंगे कि देखे यहां क्या mismatch है वो दिखाई पड़ रहा है यहां हम आपको बताना चाहेंगे कि टैली में इस प्रकार के transactions को uncertain transactions में इसलिए रखा जाता है ताकि आप एक बार verify कर लें कि कहीं अंजाने में कोई गलती तो नहीं हो रही है हम इस entry को as a tease accept करना चाहते हैं तो उसके लिए हमें alter or J press करना होगा यहां टैली हमसे एक बार और पूछ रहा है कि क्या आप इस voucher को जैसा है वैसा ही save करना चाहते हैं हम yes के लिए enter press करेंगे अब escape की से हम वापस पीछे चलते हैं यह देखिए अब यह entry B2B में दिखाई पड़ रही है आईए बात करते हैं round off की दूसरी process round off in invoice की इसको समझने के लिए हम tax के तीनों लेजिस को फिर से order करके उनमें हमने जो round off set किया था उसे हटा देते हैं अब round off in invoice को समझने के लिए हम एक मई को वासू traders का एक प्रिंटर का बिल 14,999 रुपए 50 पैसे के भाव से बना लेते हैं यह हमारी प्रदेश के बाहर के dealer हैं इसलिए यहां हम IGST लगाएंगे यह देखें बिल का जो total amount है वो 17,699 रुपए 41 पैसे आ रहा है इस बिल के amount को round off करने के लिए हमें round off का laser select करना होगा जो कि बना हुआ नहीं है तो पहले हम उसे बना लेते हैं यहां name में हम round off type कर रहे हैं under में indirect expense लेना होगा अब यहां type of laser में invoice rounding select करेंगे यहां normal rounding और यहां rounding limit में 1 ही रहने देंगे अब इस window को save कर लेंगे अले बिल 17,699 रुपए 41 पैसे का था जो की अब normal rounding method की वजह से 41 पैसे कम होकर केवल 17,699 रुपए हो गया है अब हम फिर से वासू traders का एक printer का बिल और बना लेते हैं बस इसमें भाव 14,999 रुपए लेंगे यह देखे अभी बिल अमाउंट 17,699 रुपए 85 पैसे हैं जैसे ही हम round off का laser select करेंगे यह normal rounding method की वजह से 17,699 रुपए हो जाएगा ध्यान दें यहां normal rounding method के नियम के अनुसार पहले बिल में 41 पैसे थे यानि 50 पैसे से कम थे इसलिए round off में 41 पैसे कम हो गए और इस बिल में 82 पैसे थे यानि 50 पैसे से ज्यादा थे इसलिए इसमें 18 पैसे और जुड़ गए अब हम इस voucher को save कर लेते हैं यहां पर हमने round off करने की दो process बताई इन दोनों process में से पहली process जो की tax leisure में round off करने की है वो थोड़ी लंबी और जटिल है जबकि दूसरी process जो की invoice में round off करने की है वो subtle और छोटी है तो हमें लगता है कि आपको दूसरी process का उप्यो करना चाहिए इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको additional charges in GST invoice के बारे में बताएंगे आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद आपको दूसरी के लिए प्राइट